हेलो हेलो दोस्तों, आज हम गाजर का हलवा बनाने जा रहे हैं और ये दो किलो गाजर है। अब मैं इसको धो दिए हैं अच्छे से, ये ऊपर से भी पूरे उतार लिए हैं छिलके। अब इसको मैं कसूँगी, यहाँ से कट करके फिर कसूँगी। देख लो आप, ऐसे कट होगा। और अब मैं इसको कसूँगी, ये देखो यहाँ से ऐसे पकड़ के ऐसे, ये देख सकते हो आप। मेरे पास ऐसी है कसने वाली, आपके पास कैसी है, बड़ी है तो भी चलेगी, छोटी है तो भी चलेगी। बहुत ही अच्छा लगता है गाजर का हलवा सर्दियों में तो क्या बात है, गाजर का हलवा बहुत ही टेस्टी होता है। ये देखो ऐसी कस रही हूँ मैं और आपको दिखाऊंगी। ये देखो मैंने पूरी कस ली है। अब एक और आपको दिखाऊंगी कैसे मैंने कसी है। ये दो किलो गाजर है। ये देखो ऐसे फटाफट कस रही हूँ मैं। और सर्दियों का मौसम था, वीडियो नहीं डाल पाई इसलिए सॉरी, अभी डाल रही हूँ। मेरे घर में कुछ काम हो गया था, मुझे टाइम नहीं मिला। ये हम गैस पे कढ़ाई रख दी है और अब कढ़ाई गैस को ऑन किया है। कढ़ाई के अंदर हम घी डालेंगे। घी लगभग मैंने आधा किलो घी ले लिया है, आधा किलो घी लिया है मैंने। अब इसके अंदर मैं गाजर डालूंगी। ये देखो ये मैंने गाजर डाल दी इसके अंदर। इसके अंदर आएगी उतनी डालूंगी, फिर इसको मिलाऊंगी, फिर और डाल दूंगी और फिर मैं चम्मच से अच्छे से सबको मिला लूँगी। ये देख सकते हो मैं चम्मच से मिला रही हूँ। ये सर्दियों का मौसम का वीडियो बनाया मैंने, इसलिए मैं डाल नहीं पाई, सॉरी। और आपको कैसा लगता है गाजर का हलवा कमेंट में लिख के ज़रूर बताना, मुझे तो बहुत ही अच्छा लगता है। और ये देखो मैं सेक रही हूँ धीरे धीरे, अच्छे से सिक जाता है। कुकर में भी हम बना सकते हैं, वो इतना टेस्टी नहीं होता है। ऐसे बनाते हैं कढ़ाई में तो बहुत ही टेस्टी होता है। ये देखो अच्छे से पक चुका है। मैं अच्छे से मिला रही हूँ इसको।
ये देखो, आप देख सकते हो इसका कलर ही अलग हो गया है और इसकी बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। ये देखो, इसमें से भाप निकल रही है कि पक चुका है थोड़ा। गाजर फ्राई हो चुकी है अच्छे से। ये पता नहीं मैं छोड़ के कहाँ चली गई थी। अब आऊँगी वापस इसके अंदर घुमाऊँगी। ये देखो, गेहूँ के नीचे चिपक ना जाए, ज़्यादा देर इसको नहीं छोड़ना है। इसके चम्मच, ये देखो इसका कलर कितना अच्छा हो गया है। और मिलाऊंगी इसको मैं, और ये मिलाऊंगी बहुत। पहले कढ़ाई ऊपर तक भर चुकी थी, अब सीखने के बाद ये इतनी हो गई। आधा किलो इसके अंदर मैं दूध डाल रही हूँ। ये मग आधा किलो का है। और फिर मैं इसको अच्छे से मिला लूँगी। देखो अच्छे से मिला लिया है मैंने। ये दूध पूरा ख़त्म हो जाए फिर हम इसको मिलाएंगे। अच्छे से ये दूध सूख जाएगा। फिर हम इसके अंदर चीनी डालेंगे। ये चीनी मैंने एक कटोरी ले ली है और इसके अंदर डाल दी और अब अच्छे से मिक्स कर दूंगी। ये देखो, आपको मेरे वीडियो कैसे लगते हैं आप ज़रूर कमेंट में लिख के बताना। ये देखो, ये चीनी हो गई सही। इसके अंदर काजू, किशमिश और ये खोपरे का बुरादा है, ये मैं इसके अंदर ऐड कर दूंगी। आप कोई भी फ्रूट इसके अंदर डाल सकते हो, काजू, किशमिश, बादाम कुछ भी। और ये थोड़ी सी है इलायची, इलायची से अच्छी खुशबू आएगी, इसीलिए मैंने डाल दी इसके अंदर इलायची। और अच्छे से मिक्स कर दूंगी सबको। आ जाओ दोस्तों, गरम गरम हलवा खा लो। मेरा वीडियो कैसा लगा आपको लाइक करना, शेयर करना और कमेंट करना। Thank you दोस्तों, बाय बाय, धन्यवाद।